Hello student, welcome back to cuet Adda247, this Anita Sharma. और आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम डिस्कस करने वाले हैं और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि लास्ट के डेज में हम किस तरह से प्रिपेयर करके अपने आप को सीयूईटी का स्कोर अच्छा कर सकते हैं, कौन सी test series लगाएं, कौन सी बुक फॉलो करें, हमें क्या करना है जिससे हमारा सीयूईटी का स्कोर हर एक सब्जेक्ट में अच्छा लाएं। तो अगर आप ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट हैं और अगर आपके पास History सब्जेक्ट है तो आज आपको मैं बताने वाली हूँ कि आपको इस टाइम क्या करना है, कौन सी test series आपके लिए बेस्ट रहेगी जिससे कि आप History में 200 आउट ऑफ 200 स्कोर कर सकते हैं। तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखो बच्चे, सबसे पहले मैं बात करती हूँ आपको कि जब, जब तक किसी काम की हमें इंपॉर्टेंस नहीं पता होती ना, तब तक हम उस काम को प्रायोरिटी नहीं देते हैं, है ना। बात तो सही कह रही हूँ ना। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूँ कि test series की इंपॉर्टेंस क्या होती है और फिर उसके बाद बताऊंगी कि आपके लिए इस टाइम History में 200 आउट ऑफ 200 स्कोर करने के लिए आपके लिए द बेस्ट सीरीज कौन सी होगी, बेस्ट test series कौन सी होगी जिसको फॉलो करके आप History में 200 में से 200 ला सकते हो, फुल आउट ऑफ फुल ला सकते हो, 100 परसेंटाइल बन सकते हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूँ कि why test series is important for exam. चाहे कोई भी एग्जाम है उसके लिए बच्चे मैं कहती हूँ कि test series जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो कैसे होती है वही सारी चीजें बताने वाली हूँ। यहाँ पर देखिए, first develop the consistency in the preparation. तो ये आपको, ये जो कंसिस्टेंसी है ना बच्चे, ये क्या होती है, ये एक की होती है, सक्सेस की की होती है। जिस बच्चे ने कंसिस्टेंसी को अपनी लाइफ में फॉलो किया है ना, एग्जाम के लिए नहीं लाइफ के लिए भी फॉलो किया है, तो डेफिनेटली उसको सक्सेस जरूर मिलती है। तो अब हम एग्जाम की बात कर रहे हैं कि consistency is the key for the preparation for any exam, giving the, giving the test help you with this. तो टेस्ट जितनी बार बार आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे, test series लगाओगे, मतलब test series में से टेस्ट लगाओगे, उतनी ज्यादा परफेक्शन आती चली जाएगी। और जब एक, एक कंसिस्टेंसी के साथ जब आप उसकी प्रैक्टिस करते हो तो डेफिनेटली आपका कोई भी एग्जाम बहुत इजीली आप क्लियर कर सकते हो, राइट। तो it allows you to regularly check your preparation and the push your improve yourself. तो ये, ये आपकी रेगुलर जो परफॉर्मेंस है उसको चेक करके आपको बताएगा कि अभी भी आपकी कहां पर कमियां हैं, कहां पर गलतियां हो रही है, तो उसको इंप्रूव कीजिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, develop the speed with accuracy. Exam चाहे, uh, in the exam one has to attempt the, अगर किसी को मान लो 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, 50 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 60 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, 100 करने हैं, 150 करने हैं, तो ये डिपेंड करता है एग्जाम पर, है ना। ये डिपेंड करता है कि उस एग्जाम में आपके कितने मार्क्स से क्वेश्चन पूछे गए। अगर मैं सीयूईटी की बात करूं, अगर मैं History की बात करूं, तो History में आपके 50 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन दिए जाते हैं जिसमें आपको 40 अटेम्प्ट करने होते हैं, राइट बच्चे। लेकिन अभी आपको depending on the exam in a time frame, तो लिमिटेड टाइम के अंदर यानी कि 45 मिनट्स के अंदर आपको कितने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, आपको सॉल्व करने हैं 45 मिनट्स के अंदर आपको 40 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और टोटल दिए जाएंगे आपको कितने, टोटल दिए जाएंगे आपको 50 क्वेश्चंस, ठीक है। आपको कितने दिए जाएंगे, आपको, अ, जो है वो 50 क्वेश्चंस दिए जाएंगे टोटल, ठीक है। 50 में से कितने अटेम्प्ट करने हैं, 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। आपको टाइम कितना दिया गया, टाइम दिया गया आपको ओनली, ओनली 45 मिनट्स, राइट बच्चे, ओनली 45 मिनट। तो लिमिटेड टाइम के अंदर आप किस तरीके से अपने हर क्वेश्चन की स्पीड स्पीडली और हर क्वेश्चन को एक्यूरेटली आप जवाब देंगे, है ना। तो ये प्रैक्टिस जो है वो आप पहले से करके रखिए ताकि आपको एग्जाम में वो प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े कि किसी क्वेश्चन में आपको ज्यादा सोचना पड़ रहा है, तो ज्यादा सोचोगे टाइम कंज्यूम होगा, टाइम कंज्यूम होगा तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आपके पास टाइम नहीं रहेगा, वो क्वेश्चन छूट जाएगा, फिर मार्क्स कम आएँगे, राइट बच्चे। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं। तो स्पीड और एक्यूरेसी का ध्यान रखना है। टाइम मैनेजमेंट ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में भी और एज वेल एज एग्जाम के अंदर भी। तो आपको यहाँ पर टाइम मैनेज करके चलना है। जैसे जैसे आप test series में से टेस्ट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे क्या होगा, आपके अंदर एक तो कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, वैसे ही आपको ये पता चलेगा कि किस क्वेश्चन में आपको ज्यादा टाइम लग रहा है, किसमें आपको कम टाइम लग रहा है। जिसमें ज्यादा टाइम लग रहा है तो जब बार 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 उसकी प्रैक्टिस करेंगे तो एग्जाम टाइम तक आप इतने ज्यादा परफेक्ट हो चुके होंगे कि उस क्वेश्चन के रिगार्डिंग जैसे भी क्वेश्चन आ जाए, कैसे भी क्वेश्चन पूछ ले, तो आपको उसमें टाइम कम लगेगा। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ? प्रैक्टिस के थ्रू। तो आप क्या करोगे, test series में से ज्यादा ज्यादा प्रैक्टिस करोगे जिससे कि आपका टाइम मैनेज एक सही तरीके से चलता रहे। नेक्स्ट बात करेंगे overcomes exam phobia and exam anxiety. बहुत सारे बच्चों को एग्जाम की एंजाइटी होती है, राइट। एग्जाम एंजाइटी क्या होती है, मतलब एग्जाम की टेंशन होती है कि यार क्या होगा एग्जाम में, पहली बार देने जा रहा हूं, पता नहीं कैसा पेपर आएगा, है ना, मुझे पता नहीं है कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे दिया जाता है, मुझे नहीं पता कि ओएमआर शीट कैसे फिल जाती है, फिल की जाती है। तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं, नर्वसनेस होती है, घबराहट होती है, चाहे कितना भी कोई किसी ने तैयारी कर रखी हो, कहीं ना कहीं उनके अंदर थोड़ी सी नर्वसनेस होती है, होती है। तो ठीक है, ठीक कह रही हूँ, गलत तो नहीं कह रही हूँ। तो ये जो एग्जाम फोबिया है, ये जो एग्जाम का फियर है आपके अंदर, ये जो टेंशन है एग्जाम को लेकर के, ये सारी की सारी दूर हो जाती है जैसे जैसे आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे। क्योंकि क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने से आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ जाता है कि आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट होकर जवाब देते हो, और साथ में चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे वो ऑनलाइन है, इजीली आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हो। लेकिन वैसा एनवायरमेंट जो है, एनवायरमेंट आपको दिया जाना चाहिए। अब यहां पर देखिए क्या कह रहा है, सेल्फ इवैल्यूएशन, राइट। अब ये सेल्फ इवैल्यूएशन कैसे होता है? सेल्फ इवैल्यूएशन हम ऐसे कर सकते हैं कि जैसे जैसे हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे हमें पता चलेगा कि कौन सा हमारा वीक एरिया, कौन सा हमारा स्ट्रॉन्ग एरिया। अब जो वीक एरिया हम उसको इंप्रूव कर सकते हैं, राइट। इंप्रूव करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से उस क्वेश्चन को लगाना पड़ेगा, कंसेप्ट देखना पड़ेगा, कंसेप्ट को देख करके फिर आप क्वेश्चन को लगाएंगे तो यहाँ पर आपकी बार टाइम कम लगा, फिर जब तीसरी बार करोगे फिर और टाइम कम लगेगा। ऐसे जब चार से पांच बार कर लोगे तो उस क्वेश्चन पर बहुत जल्दी से आप क्विकली उसका आंसर दे पाओगे, राइट। उसके बाद है best way for revision. Test series has to cover the important concept and it is more engaging also. जैसे जैसे आपके क्वेश्चंस ठीक होते रहते हैं, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हो तो पहली बार किया आपके बहुत नंबर कम आए, ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा किया इंप्रूवमेंट हुई, थोड़ा सा किया इंप्रूवमेंट हुई, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब आपके सारे क्वेश्चंस ठीक होने लगेंगे, क्वेश्चन में स्पीड भी आपकी बढ़ रही होगी और धीरे धीरे एक्यूरेसी भी बढ़ रही होगी, तो इससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, साथ साथ में एग्जाम फियर, फोबिया, ये सब कुछ आपके अंदर से निकल जाएगा। जो भी नेगेटिविटी थी सारी वो पॉजिटिविटी में कन्वर्ट होती चली जाती है, राइट बच्चे।
तो ये सारा होता है। नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे familiar with the latest exam pattern. तो बच्चे लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न, अभी हमारा सीयूईटी का एग्जाम जो है वो हाइब्रिड मोड पर होने वाला है। तो ये जो हाइब्रिड मोड पर आपका टेस्ट कंडक्ट करवाया जा रहा है, ऐसे ही आपको एग्जाम के अंदर, एग्जाम से पहले आपको दोनों तरीके से प्रिपेयर होना है। आपको ऑनलाइन मोड पर भी प्रिपेयर होना है, आपको ऑफलाइन मोड पर भी प्रिपेयर होना है, है ना। तो इसके लिए ऑफलाइन के लिए क्या करोगे आप, ज्यादा ज्यादा ओएमआर शीट को फिल कीजिए, है ना, इससे आपकी प्रैक्टिस होगी, गलतियां होने के चांसेस कम होंगे। अगर आपने एक गलती से सर्कल फिल कर दिया, फिर करते हो ओ तेरी, ये इसका आंसर ये होना चाहिए था, है ना, फिर आप उसको करेक्ट नहीं कर सकते हो, राइट। तो ये गलतियां नहीं होनी चाहिए, तो इसके लिए आपको test series में पहले से ही क्या करना है, पहले से क्वेश्चन की प्रैक्टिस ओएमआर शीट पर कर लेनी है। इसके अलावा अगर मैं ये कहूं कि ऑनलाइन test series से, ऑनलाइन test series से ये फायदा होने वाला है कि जो भी बच्चों का एक फियर होता है कि मैं पहली बार ऑनलाइन टेस्ट देने जा रहा हूं, नहीं पता मुझे कैसे, तो आप ऑनलाइन टेस्ट भी आप क्या कर सकते हो, अटेम्प्ट करके अपने इस ऑनलाइन जैसे, अ, test series जो कंडक्ट करवाया जाएगा उसका भी फियर अपने दिमाग से निकाल सकते हैं, राइट। तो ये आपको दोनों ही लेटेस्ट पैटर्न पर आपको जहां पर इन दोनों की जो तैयारी है वो इसी तरीके से करवाया जाए जैसे आपका एग्जाम होने वाला है, तो इससे आपके अंदर और ज्यादा कॉन्फिडेंस आएगा, तो आपकी घबराहट, नर्वसनेस बिल्कुल दूर हो जाएगी। अब हम यहाँ पर बात करते हैं covering the entire syllabus in time. तो हम क्या कर सकते हैं, test series से पूरे सिलेबस को हम बहुत ही जल्दी कवर कर सकते हैं और ये बहुत ही एंगेजिंग भी होता है। अब मान लो अगर हम खुद से पढ़ने बैठ रहे हैं तो हमें ये नहीं पता होता कि हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो ये जो test series है उसमें जो क्वेश्चंस दिए जाते हैं वो उन इंपॉर्टेंट टॉपिक से भी क्वेश्चंस दिए जाते हैं जहां से आपको थोड़ी सी, आपको लगता है कि मुझे इंप्रूवमेंट की जरूरत है, तो वो इंप्रूवमेंट तो होगी, साथ साथ में आपका टाइम भी वहां पर कम लगेगा। तो ये covering the entire syllabus in time, तो आपका जितना सिलेबस में टाइम लगना था अब वो बिल्कुल टाइम पर खत्म हो गया है और टाइम पर खत्म करने के बाद आप उसकी अच्छे से रिवीजन भी कर सकते हो, राइट। तो test series आपको इसमें बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। तो अब बात करते हैं कि इसकी right preparation for the strategy. तो during the exam never experiment with the new strategy of the solving paper. बच्चे जब भी आप test series को फॉलो करते हो, जब भी आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हो, तो इतने दिनों से मान लो आपने 200 test series लगा ली, मतलब 200 आपने जो है टेस्ट जो भी आपके क्वेश्चन पेपर है आपने उसको 200 या 140 या 100 आपने test series से जो है 100 क्वेश्चन पेपर आपने रेडी कर लिए है। अब आप कॉन्फिडेंट हो, बिल्कुल कॉन्फिडेंट हो कि अब मेरी कोई गलती नहीं होगी, स्पीड भी देख रही, देखी जा रही है, आपकी एक्यूरेसी भी देखी जा रही है। तो जिस स्ट्रेटेजी के साथ आपने test series में अपनी जो भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में स्ट्रेटेजी फॉलो की थी वही फॉलो करनी है आपको स्ट्रेटेजी अपने फाइनल एग्जाम के अंदर। नई का एक्सपेरिमेंट मत करना कि मैं इस तरीके से उसको सॉल्व कर सकता हूँ, नहीं तो कहीं ना कहीं फंस जाओगे और टाइम कंज्यूम हो जाएगा, आपका टाइम निकलता चला जाएगा और नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए टाइम कम बचेगा। इसलिए मेरा मानना है कि आपने जिस स्ट्रेटेजी के साथ अपने test series में जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो भी स्ट्रेटेजी अप्लाई की है आप उसी के थ्रू अपने फाइनल एग्जाम में भी उसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में वैसी स्ट्रेटेजी को फॉलो करें, राइट बच्चे। तो ये एक सही स्ट्रेटेजी है जिसके जो आपके क्या करेगी, सही स्ट्रेटेजी बनाकर आप उसी हिसाब से क्या करेंगे, अपने काम को करेंगे और डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं होता जिसमें आप सक्सेस नहीं पा सकते हो, लेकिन एक सही स्ट्रेटेजी बना करके और एक सही गाइडेंस के थ्रू आप ये सारी चीजें कर सकते हो। अब आप मैम ने आपने ये तो बता दिया, लेकिन अब आप ये बताइए कि द बेस्ट सीरीज जो, जो, जो द बेस्ट test series है एंड प्रैक्टिस मॉक टेस्ट है फॉर CUET 2024, ये हमें कहाँ से मिलेंगे? अब ये इतनी सारी बातें बताई हैं बच्चे, तो इसके बिहाफ पर मैं आपको रिकमेंड करने वाली हूँ। खुद मैं पर्सनली अगर मैं बात बताऊं तो आपके लिए मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगी CUET Adda247 की ह्यूमैनिटीज की। देखो ह्यूमैनिटीज के हो, साइंस के हो, कॉमर्स को, तो ये तो सभी के लिए, ये हाइब्रिड जो आपको किट दी जा रही है तो ये सभी के लिए, इसमें आपके ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह के टेस्ट दिए जा रहे हैं। इसको परचेज करने के लिए आप five four eight nine coupon code use कर सकते हो मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए। इसके अलावा अगर मैं बात करूं ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट की, अगर बात करूं हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इन सब की बात करूं तो उनके लिए एस एस test series को आप फॉलो कर सकते हो। इसमें जो है 200 प्लस मॉक टेस्ट दिए हुए हैं, यहाँ पर one twenty, one forty plus mock test दिए हुए हैं। तो आपको अगर जो भी आपको परचेज करना है तो उस पर क्लिक करके आप five four eight nine coupon code लगाएंगे। अब क्वेश्चन ये आता है कि मैडम हम इसको अप्लाई कैसे करेंगे, इस कूपन कोड को अप्लाई कैसे करेंगे, कैसे हमें ये पूरा का पूरा क्या मिल सकता है, कैसे हमें ये पूरा का पूरा हमें सेट मिल सकता है। तो यहाँ पर अड्डा 24/7 की सबसे पहले एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। डाउनलोड अगर कर रखी है तो यहाँ पर ऑल कोर्सेज पर जाना है। जैसे आप ऑल कोर्सेज पर जाओगे तो वहां पर मिलेगा आपको यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम मिलेगा। यूजी पर क्लिक करना है, देन आर्ट्स पर क्लिक करना है। आर्ट्स पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से यहाँ पर एक test series का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप क्या करोगे, एस test series पर जाओगे। तो एस test series को यहाँ पर फॉलो कर क्लिक करोगे। 200 वाली लीजिएगा क्योंकि इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा है, जिससे आपके सही क्वेश्चंस होने के ज्यादा चांसेस रहेंगे, राइट। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, आप चाहो तो 140 प्लस वाला भी ले सकते हो। यहाँ पर आप कूपन कोड लगाओगे Y489, इस कूपन कोड को लगाओगे, अप्लाई करोगे, देन उसके बाद आपको सेवन, अ, जो है 17% का डिस्काउंट आपको यहाँ पर फ्लैट मिलता है, ठीक है, 15% का। तो जल्दी से जाकर क्या करेंगे, जल्दी से जाकर इस कूपन कोड को लगाएंगे, अप्लाई करेंगे और अप्लाई करते ही इसमें क्या करना है, अप्लाई करते ही आपको ये पूरा मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है, मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, कूपन कोड लगाएंगे आप Y489S, ठीक है, आपने ये कर दिया। अब ये देखिए ये क्या हो गया, 17% का ऑफ आपको मिल गया है। बच्चे ये कूपन कोड लगाना है, ठीक है, Y489S आपको ये कूपन कोड लगाना है और इस कूपन कोड को लगाते ही आपको क्या करना है, 17% का ऑफ मिल जाएगा। पहले 15% का लग रहा था, इसमें एसओ इंसर्ट कर दिया तो फिर उसके बाद में आपको 17% का ऑफ मिल गया है। तो जाइए अभी देर मत कीजिए, test series को जितना आप लगाएंगे, जितने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, उतनी ज्यादा परफेक्शन आती चल, चली जाएगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye to all.